Hello students, welcome back to our YouTube channel NB creator. आज हम बात करेंगे b.Ed 4th semester में एग्जामिनेशन 2024 के जून दो सेशन आपका है दो हज़ार ट्वेंटी ट्वेंटी फोर, ठीक है ना, दो हज़ार चौबीस, जिसमें आप पेपर फर्स्ट है Gender School And Society. तो इसमें हम डिस्कशन करेंगे किस तरीके पेपर है और आपका ये पेपर किसी भी रिलेटेड आप कहीं से भी हो, किसी तरीके से एक ही सेम रहता है, तो उसी तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। चलिए इसमें देखते हैं किस तरीके से पूछे गए हैं। यहाँ पर ये पेपर 75 मार्क्स का आता है, जिसमें आपको 30 मार्क्स लाने होते हैं और दो पार्ट में डिवाइडेशन होता है, खंड आ और खंड बा। खंड बा में आपको 14 प्रश्न दिए जाते हैं, जिनमें कोई 11 प्रश्न आपको हल करने होते हैं। खंड बा में आपको 4 क्वेश्चन दिए जाते हैं, जिनमें आपको 2 क्वेश्चन सॉल्व करने होते हैं। तो चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर सेक्शन फर्स्ट में पहला क्वेश्चन क्या आया था, Define the term gender and differentiate from the sex. Gender शब्द की परिभाषा कीजिए, दीजिए और इसे विभेद कीजिए, ठीक है ना। अगला है Gender शब्द की विभिन्न काल कालक्रमों में किस प्रकार की त्रुटिपूर्ण व्याख्या की गई थी, ये आपका सेकंड क्वेश्चन है। थर्ड क्वेश्चन है पितृसत्ता से क्या तात्पर्य, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और पूछा कई बार भी पूछा गया है एग्जामिनेशन में, और यह सामाजिक तंत्र को किस प्रकार प्रभावित करता है, ठीक है ना। जो पितृसत्ता होता है ये पीढ़ी दर पीढ़ी चलता रहता है, ठीक है ना। और ये हमारे सोशलाइजेशन जो आपका सिस्टम है इसको किस पर, किस तरीके से अफेक्ट करता है, इसमें आपको पूरा बताना है, ठीक है। Gender समानता जिसको पैरिटी बोलते हैं एंड Gender समतुल्यता, दोनों समानार्थी हैं। तो इन दोनों में क्या है, पूरा एक टिप्पणी लिखना है, व्याख्या करके बताना है किस तरीके से शॉर्ट टाइप में है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है पांचवा क्वेश्चन, भारतीय समाज में आज भी इन घोषणाओं की तार्किकता क्यों है। इसमें है कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, आपका एक टाइटल दिया गया है, इसमें आपको पूरा डिफाइन करके लिखना है, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है, हमारे समाज में एक बालिका के समाजीकरण को प्रदर्शित करने वाला चित्र बनाइए। तो आपको एक फिगर बनाना है और जिसमें एक क्या कहते हैं गर्ल्स को बढ़ावा दिया जाता है हमारे सोशलाइजेशन में, समाजीकरण में, तो पूरा उसको फिगर के द्वारा डिफाइन करना है। अगला सेवेंथ वाला क्वेश्चन है, बालिका के लिए अनिवार्य जीवन कौशलों को सूचीबद्ध कीजिए। आठवां क्वेश्चन है, विद्यालय पाठ्य पुस्तकों में Gender समस्या का किस प्रकार समाधान किया गया है, सावधान विस्तृत उत्तर दीजिए। अगला है, हमारे विद्यालय में पुरुष अहम एवं स्त्री अहम, मतलब अहम, इदम और वयम, तीन प्रकार के जो होते हैं, इनमें आपको यह है कि पुरुष अहम और स्त्री अहम, जो कि फेमिनम सेल्वस को किस प्रकार सिखाया जाता है, इसको आपको लिखना है। ये आपका दस नंबर, नाइन नंबर का क्वेश्चन है शॉर्ट टाइप। देखिए जहां पर भी आपको हिंदी वाले क्वेश्चन में दिक्कत आती है तो आपको इंग्लिश वाले को आपको पढ़ लेना चाहिए, ताकि आपको अच्छे तरीके से समझ में आ जाता है, क्योंकि जो इंग्लिश राइटिंग होती है वो बहुत इजी होती है कंपेयर देन हिंदी, ठीक है। तो आप इंग्लिश को अच्छे से पढ़कर हिंदी वाले क्वेश्चन को लिख सकते हो, ठीक है। तो point out the basic challenge coming in the way of women equality, ठीक है ना। तो स्त्री समतुलता के मार्ग में आने वाली चुनौतियों को बिंदुबद्ध व्याख्या कीजिए। अगला क्वेश्चन है आपका ग्यारहवां नंबर का, क्या हमारे विद्यालयों में सेक्स एजुकेशन की अनिवार्यता होनी चाहिए, यदि हाँ तो किस प्रकार लागू की जानी चाहिए। इसको आपको लिखना है, किस तरीके से इसमें गाइड किया जाता है, ठीक है, पूरा विस्तार से लिखना चाहिए, किस किस स्तर पर किस तरीके से। वर्तमान एंड्रॉयड संस्कृति की मीडिया Gender समानता को आगे बढ़ाने में किस प्रकार मदद कर सकता है। वेरी इंपॉर्टेंट लास्ट वाला क्वेश्चन है। और सेक्सुअल हेरासमेंट क्या है, यौन उत्पीड़न क्या है, भारतीय समाज में इसका क्या कारण है, तो पूरा इसका लिखना है काफ़ी ज़्यादा, क्योंकि ये रिलेटेड ही है उससे, टॉपिक से रिलेटेड है, तो पूरा विस्तार से लिखना है क्या क्या चीज़ें समाज में इसका चल रहा है और क्या क्या चीज़ें फेस करना होता है, तो पूरा इसको विस्तार से समझाना है। अगला है Gender समानता और बालिका शिक्षा के मध्य संबंध स्थापित कीजिए, डिफरेंस करना है, इन पर टिप्पणियां लिखना है। पॉस्को साइबर यौन अपराध, ठीक है ना, ये पॉस्को एक्ट आप जानते हो, पॉस्को एक्ट कब लगता है, जब एटीन एटीन एबव से जो नीचे जो भी गर्ल्स जो भी होता है उनके ऊपर कोई भी उत्पीड़न शोषण शारीरिक होता है तो उन पर पॉस्को एक्ट लगाया जाता है, जिसकी भी कई मतलब गंभीर धाराएं होती हैं, तो वो आप बिल्कुल विस्तार से पढ़िएगा। अगला है साइबर साइबर यौन अपराध, और इनके बारे में भी आप बिल्कुल ध्यान से लिख सकते हो, ठीक है ना। अगला खंड बात सेक्शन बी, सेक्शन बी है लॉन्ग टाइप क्वेश्चन के बारे में, ठीक है। एक बालिका की समाजीकरण प्रक्रिया पर प्रकाश डालिए जिससे उसे स्वयं के स्त्री स्तब्ध का ज्ञान होता है। राज्य एवं कानून के द्वारा उसके अस्तित्व एवं समतुलता को स्थापित करने के लिए कौन कौन से उपाय किए गए हैं, ठीक है। पहला क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, बालिकाओं की शिक्षा तक असमान पहुंची उनके प्रति समस्त प्रकार की असमानताओं की जनक है, ठीक है ना, सिद्ध कीजिए, ये लिखना है।
Gender समान असमानता के प्रमुख तत्वों को लिखिए, इसमें शिक्षा पाठ्यक्रम की मूल्यांकन भूमिकाओं का निर्धारण कीजिए। भारत में अनुसूचित जनजाति जनजाति अल्पसंख्यक वर्गों को स्वतंत्रता पचहत्तर वर्ष बाद राष्ट्र की मुख्य धारा से क्यों नहीं जोड़ा जा सकता है, जबकि उनको पूर्णारोपण आरक्षण संवैधानिक शक्तियों के अंतर्गत प्रदान किया गया है, विवेचना करना है। अगला एवं जो आपका लास्ट क्वेश्चन था यही क्वेश्चन था। तो इस तरीके से आपका ये पेपर का एंड होता है और पूछे गए हैं और इसी का है आपकी आ, किसी से भी रिलेटेड आप यूनिवर्सिटी से हो, आपके लिए क्वेश्चन महत्वपूर्ण रहते हैं। तो ठीक है, वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। फिर मिलते हैं नेक्स्ट पेपर के बारे में एनालिसिस करेंगे। जिसके भी पेपर होते जाएं वो आप हमारी इस नंबर पर हमें व्हाट्सएप कर दिया करो, ताकि हम उन यूनिवर्सिटी को भी एनालिसिस कर सकें। ठीक है ना, seven nine eight seven zero eight four six nine zero हमारा व्हाट्सएप नंबर है, आप हमारे अपने पेपर हमें सेंड कर सकते हो। धन्यवाद।